जय हिंद। फंडामेंटल की इस अगली क्लास में आज हम आगे के Input Device के बारे में जानेंगे। हमारी आगे की Input Device है Gestur recognition device. क्या हमारी आगे की Input Device? Gesture recognition device. इसको भी, इसको Gestur recognition सिस्टम के भी नाम से जानते हैं। क्या कहते हैं इसको? Gestur recognition system. अगर आपसे पूछ लिया जाए Gestur recognition सिस्टम है तो Gestur recognition सिस्टम एक प्रकार की Input Device की तरह ही कार्य करता है, यानी सॉफ्टवेयर की इसमें जो लगा होता है तो सिस्टम आगे जोड़ दिया जाता है। तो हमारा क्या है Gestur recognition सिस्टम, यानी Gestur recognition device हमारी एक Input Device होती है जो हमारे थंब या इशारे को लेकर के, यानी जो हम इसमें जिस प्रकार के इशारे को देते हैं उसको लेकर के यह एक सिंबल में कन्वर्ट कर देती है और उससे संबंधित डिवाइस में भेज देती है। यानी इशारों की पहचान कराने वाले डिवाइस को हम क्या कहते हैं? Gestur recognition device. बहुत से लोग इसको Gestur recognition सिस्टम के भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? Gestur recognition system. यदि एग्जाम में पूछ लिया जाए Gestur recognition सिस्टम है तो भी प्रकार की Input Device है जो सॉफ्टवेयर के थ्रू चलती है। कोई भी डिवाइस है आपकी सॉफ्टवेयर के थ्रू ही चलती है, ठीक ना। तो अब क्या है हमारा Gestur recognition सिस्टम क्या है? एक प्रकार की Input Device, यानी Gestur recognition device भी क्या है हमारे एक प्रकार की Input Device है, ठीक ना। क्योंकि कहीं कहीं पर एग्जाम में आपको क्या दे देगा, इस सिस्टम के यानी कि जो आपका डिवाइस उसके जगह सिस्टम लिख देगा। क्या लिख दिया? Gestur recognition सिस्टम, यानी और क्या है यहाँ पे क्या लिया? Gestur recognition device. तो यह क्या है? एक प्रकार की Input Device. यहां तक तो क्लियर हो गया आपका। जो हमारे इशारे को, यानी हमारे इशारे को इन करती है, यानी उसको सेंस करके उससे संबंधित सिंबल को बनाकर उसमें क्या करती है? इन करने का काम करती है। यानी कि इशारे की पहचान कराने के लिए हम किस Input Device का प्रयोग करते हैं? तो इशारों की पहचान करने के लिए हम Gestur recognition device का प्रयोग करते हैं। यहां तक तो आपको समझ में आ गया। अब हमारा नेक्स्ट है, अगली Input Device हमारी क्या है? रिमोट। हमारी अगली Input Device क्या है? रिमोट, ठीक ना। रिमोट क्या है? रिमोट भी एक प्रकार की क्या है आपकी Input Device. रिमोट क्या है? एक प्रकार की Input Device है जिसके द्वारा हम अपने डेटा को, ठीक ना, यानी की के माध्यम से अपने डेटा को कंट्रोल करते हैं। क्या करते हैं? अपने डेटा को कंट्रोल करते हैं। यानी कि जैसे मान लीजिए हमारी टीवी है या कैमरा है तो उसको हम रिमोट के माध्यम से कंट्रोल करते हैं ना, यानी अपनी कमांड को इसके माध्यम से क्या करते हैं? इन कराने का काम करते हैं ना। तो रिमोट कौन सी डिवाइस है? रिमोट एक प्रकार की Input Device है जिसके माध्यम से अपने डेटा को, यानी जो हमारे यहाँ पे की लगी हुई है ना, ये सभी की है हमारे एक प्रकार की डेटा ही है जिनके माध्यम से अपने डेटा को कंप्यूटर के अंदर इन कर सकते हैं। जैसे हमारा कीबोर्ड है ना आपका, तो कीबोर्ड में एबीसीडी अल्फाबेट न्यूमेरिक जो भी कुछ है तो उसमें अपने डेटा को इन करते हैं ना, उसी प्रकार से इसमें नंबर और सिंबल दोनों है, ठीक ना। तो उनको हम क्या करते हैं? इन कराने का कार्य करते हैं। तो रिमोट क्या है हमारा? एक प्रकार की Input Device है, ठीक ना। देखो यहाँ पे छोटी सी केकड़ी बैठी हुई है ना, यहाँ पे देखिए रिमोट की तरह ही लग रही है, ठीक ना। इसका, इसने क्या किया, अपने डेटा को यहाँ से इन कराने का कार्य कर रही है, ठीक ना। तो समझ में आ गया रिमोट क्या है, रिमोट एक प्रकार की Input Device है। क्लियर। चलिए हम बढ़ते हैं अपने अगले Input Device की तरफ। हमारी अगली Input Device है वीआर। क्या आपका है? वीआर यानी वर्चुअल रियलिटी। क्या आपका? वर्चुअल रियलिटी, वास्तविक प्रतिबिंब, यानी कहते वास्तविक प्रतिबिंब, यानी वीआर क्या है? वीआर भी हमारी एक प्रकार की Input Device है, यानी ठीक ना, यानी कि जो आभासी प्रतिबिंब को, यानी जो आभासी व्यक्ति, आभासी प्रतिबिंब है उसको रियलिटी में बदलने का कार्य करती है। यानी कि क्या करती है, एक प्रकार की Input Device है जिसके माध्यम से हम किसी आभासी चित्र को, आभासी मीडिया को वास्तविक यानी आभासी दुनिया को रियलिटी की दुनिया में कन्वर्ट करने का काम करते हैं। यानी आभासी दुनिया में हम रियलिटी दुनिया की तरह से इनबिल्ड करते हैं, उसमें जाते हैं, ठीक ना। यानी यह क्या करती है, एक आभासी यानी कोई एक आभासी, जैसे मान लीजिए जो बनाई गई, कल्पना की गई दुनिया है, उसको रियलिटी दुनिया में कन्वर्ट करती है, ठीक ना। तो क्या हमारी है एक, एक प्रकार की हमारी Input Device है, क्या? वर्चुअल रियलिटी, इसे वीआर कहते हैं। यानी पूछ लिया गया एग्जाम में वीआर है तो वीआर क्या है? वीआर एक प्रकार की Input Device है, ठीक ना। अब वीआर एक ऐसी तकनीक है, यानी कि क्या सबसे एडवांस टेक्नोलॉजी की बनाई गई तकनीक है। वीआर क्या है आपका, ये भविष्य में आने वाली सबसे एडवांस टेक्नोलॉजी पर बनाई बनाई जाएगी और भी इसको विकसित किया जाएगा, ठीक ना। तो क्या है, यह एक बहुत एडवांस टेक्नोलॉजी है, ठीक ना, जो क्या करती है, जैसे मान लीजिए हमारे यहाँ पे वीआर लगा हुआ है ना, तो वीआर में एक आपका डिस्प्ले लगा होगा, क्या लगा होगा आपका, डिस्प्ले लगा होता है। तो इस डिस्प्ले की जो भी मूवी चलती है, जो भी कुछ चलता है, वो जो है कि आभासी है ना, उसको रियलिटी में कन्वर्ट करनी आपके दैनिक जीवन में, यानी आपको उसके रियलिटी में इनबिल्ड कराने का कार्य करता है, जो क्या है एक प्रकार की Input Device की तरह कार्य करती है, ठीक ना। यानी कि जो एक सोचने वाली, जैसे कोई मूवी चल रही है ना, तो उसमें कोई कल्पना वाला दृश्य चल रहा, कुछ भी चल रहा है, तो उसमें यानी इस डिवाइस के माध्यम से क्या कर सकते हैं, आप उसमें स्वयं इनबिल्ड हो सकते हैं, यानी खुद खुद जा सकते हैं, ठीक ना। लेकिन उस कर नहीं सकते हैं, लेकिन उसको क्या करता है, यानी उसको आभासी चीज को वास्तविक बनाने का कार्य करता है, ठीक ना। तो समझ में आ गया क्या है, यह एक हमारी Input Device है, ठीक ना। अब देखिए, यह इस तकनीकी को आगे और बढ़ावा दिया जाएगा। आगे क्या किया जाएगा, आगे इस तकनीकी को और बढ़ाया, जैसे मान लीजिए अभी तो उसका बेसिक लेवल पे चल रहा है ना, इसका ये जो आपका वीआर जो यह डिवाइस क्या अभी इस पे बेसिक, बेसिक लेवल पे इसका प्रयोग किया जाएगा, लेकिन आने वाले समय में इसको काफी एडवांस टेक्नोलॉजी में प्रयोग किया जाएगा, ठीक ना। तो यानी क्या है आपका, तो जो क्या करती है आपकी आभासी दुनिया को वास्तविक दुनिया बनाने का कार्य करती है, क्या आपका ये वर्चुअल रियलिटी, ठीक ना। तो अभी क्या है, अगर पूछ लिया गया एग्जाम में कि वीआर है, तो वीआर एक प्रकार की Input Device है, क्या आपका एक प्रकार की Input Device. देखिए यहाँ पे क्या है आपका, यहाँ पे आपका वीआर डिवाइस है, क्लियर। यहाँ पे इसके लेंस लगाए गए हैं, यहाँ पे आपका मोबाइल का डिस्प्ले है, ठीक ना। किसका डिस्प्ले है? मोबाइल का डिस्प्ले। कोई जरूरी नहीं कि मोबाइल का ही डिस्प्ले हो। अब बड़ी सी स्क्रीन देखेंगे, जैसे बड़ी बड़ी स्क्रीन, उनमें भी वीआर का प्रयोग किया जाता है। तो उनको लगाने के बाद यानी जब वो उनका प्रयोग किया जाता है तो यह क्या करते हैं, ये लेंस क्या करते हैं, आपको इसमें इन कर देते हैं, यानी इस मोबाइल के डिस्प्ले में, यानी कि वास्तव में नहीं इन करते हैं, यानी कि एक आभासी दुनिया, दुनिया को रियलिटी बनाते हैं ना, यानी कि आपको ऐसा प्रतीत कराएंगे कि आप खुद उसमें हैं, यानी उसके डिस्प्ले में आप खुद इनबिल्ड हुए हैं, ठीक। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। देखिए अब क्या है, यहां पर यह है, इसको वीआर को लगाई हुई है, आंखों के माध्यम से देख रही है, लेकिन इसमें कोई ऐसी घटना हो रही है जिसको खुद इसको डर लग रहा है हमारे ऊपर यार, जैसे मान लो युद्ध चल रहा है, उधर से गोला दाग दिया गया, परमाणु बम जो भी कुछ है आपका, तो अब क्या ये डर गया, उसको रोकने का प्रयास कर रही है, ठीक ना। अब जान ही रहे हैं इन लोगों के पास दिमाग कितना होता है, है कि नहीं। इन लोगों का जो दिमाग होता है यानी मेमोरी होती है, अब जान ही रहे हैं आप लोग, ठीक। जैसे मान लीजिए ये, अब ये जो है क्या करती हैं, प्रेजेंट ऑफ माइंड इनका, यानी कि जो उनका प्रेजेंट ऑफ माइंड होता है वो बहुत स्पीड से नहीं काम करता है, ठीक ना। एक होता है रैम, आप लोग पढ़ाएंगे फंडामेंटल में रैम, ठीक ना, यानी जो तुरंत का काम होता है रैम पर। जैसे मान लीजिए ये सब साइकिल चला रही है ना खूब तेज से, तो अब जैसे इधर से कोई बाइक या कुछ भी आ गया तो पहले क्या करती है, ब्रेक को पहले नहीं लगाती, यानी कि इनका प्रेजेंट ऑफ माइंड पहले काम नहीं करता, पहले पैर से रोकती हैं साइकिल को, ठीक ना, बाद में जब भिड़ने के बाद ब्रेक लगाती हैं सब, है ना। <laughs> चलिए ठीक है, तो बस ये जोक था, आगे देखते हैं। तो क्या आपका वीआर क्या है, एक प्रकार की Input Device. वीआर क्या आपका है, एक प्रकार की Input Device है जो क्या करती है, यानी कि आभासी दुनिया को, यानी कल्पना की गई दुनिया को रियलिटी में कन्वर्ट करने का कार्य करती है। किसके माध्यम से? वीआर के माध्यम से। समझ में आ गया क्या आपका वीआर? चलिए हम अगली डिवाइस की तरफ बढ़ते हैं। हमारी अगली डिवाइस है Fax. हमारी अगली डिवाइस क्या आपका? Fax, या फिर टेलीकॉपिंग, या फिर टेले Fax, या Fax मिली। क्या आपका है? Fax मिली। इसका यानी कि Fax का ओल्ड नेम क्या आपका है? Fax मिली, ठीक ना। तो Fax क्या है? Fax भी एक प्रकार की Input Device है। क्या आपका Fax एक प्रकार की Input Device, जिसका पुराना नाम क्या? Fax मिली, जो हमारे दस्तावेज को, जैसे जो हमारे दस्तावेज, यानी कि यह एक इलेक्ट्रॉनिक प्रक्रिया, क्या आपका है, आप समझिएगा कि जो Fax क्या है, यह एक इलेक्ट्रॉनिक प्रक्रिया है जो हमारे दस्तावेज को, यानी कि इलेक्ट्रॉन के माध्यम से, जो हमारे दस्तावेज को, यानी डॉक्यूमेंट को, इमेज को, टेक्स्ट को ले करके है ना, उससे संबंधित डिवाइस में भेजने का कार्य करते हैं, यानी उनको लेकर एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाने का कार्य करते हैं, ठीक ना। इस समय Fax का प्रचलन बंद हो गया है, लेकिन क्या है, Fax मतलब क्या है, इस समय बहुत कम किया जा रहा है। उसके जगह हमारे ईमेल आ गए हैं, व्हाट्सअप आ गया है, बहुत सारे ऐसे सोशल मीडिया आ गए हैं जो इसका काम क्या है बहुत आसान बना दिए, ठीक ना। तो ये पुराने समय में प्रयोग किया जाता था, जैसे मान लीजिए कोई टेक्स्ट हो गया, कोई इमेज हो गया, उनको एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजना होता था, ठीक ना, यानी टेलीकॉपिंग करना होता था। तो यह क्या करते थे, यह उसके डेटा को लेकर के, यानी यह डिवाइस क्या करती थी, उसके डेटा को ले करके, जैसे ना आपका है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम अपने क्या हुआ, यहाँ पे अपने टेक्स्ट को देते थे, हमने किसको देते थे, टेक्स्ट को देते थे। अब ये टेक्स्ट को ले करके क्या करता था, इस टेक्स्ट को ले करके, जैसे इसमें इमेज हो गया, आपका इमेज हो जाएगा, पिक्चर हो जाएगा, जो भी कुछ है आपका, उनको ले करके इसमें डायल किए गए, उसमें डायल किए गए नंबर पर भेजने का कार्य करता था। समझ में आ गया ना। यानी क्या, जैसे मान लीजिए यहां पर एक Fax लगा दिया गया, एक कुछ दूरी पर Fax लगा दिया गया, तो यहां से Fax जब भेजा जाएगा तो इस Fax का नंबर दिया जाएगा। तो यह टेक्स्ट, इमेज इत्यादि को ले करके अब क्या करेगा, टेलीफोन लाइन के माध्यम से क्या करेगा, यह एक स्थान से लेकर यहां पर चला जाएगा। तो समझ में आ गया ये क्या होता है, टेलीकॉपिंग क्या होती है, एक प्रकार की, यानी Fax क्या होता है, एक प्रकार की इनपुट। टेलीकॉपिंग, Fax या Fax मिली तीनों एक ही चीजें हैं। Fax मिली को मतलब पुराना नाम Fax था, उसी का संक्षिप्त, यानी कि पुराना नाम इसका टेली क्या था, Fax मिली था, उसको संशोधित यानी कि संक्षिप्त में Fax कहा गया, ठीक ना। इसका क्या नाम क्या था आपका, इसका जो पुराना नाम था वो हमारा, चलिए देखिए, पुराना नाम इसका क्या था, Fax मिली था। क्या था आपका, Fax मिली था, जिसका यानी कि जिसको नया नाम यानी जो शॉर्ट फॉर्म में क्या कर दिया गया, Fax कर दिया गया। समझ में आ गया, यानी पहले Fax मिली कहा जाता, बाद में इसको Fax के नाम से जाना गया, ठीक ना। आगे देखते हैं नेक्स्ट, हमारी अगली Input Device क्या आपकी है, ये तो समझ में आ गई आपकी क्या है। हमारी जो अगली नेक्स्ट अगली Input Device हमारी है Marpho. क्या आपका है, Marpho, ठीक। Marpho भी एक प्रकार की हमारी क्या है, Input Device है। क्या आपका है, Input Device है, जो हमारे फिंगर को इन यानी फिंगर के सिंबल को या फिंगर के डेटा को उनसे संबंधित डिवाइस में भेजने का कार्य करती है, ठीक ना। Marpho का प्रयोग करने से पहले पहले जो उसका यूजर उसको रजिस्टर्ड करता है, रजिस्टर करने के बाद वह जिस किसी व्यक्ति का फिंगर, यानी क्या है आपका, अब ये लाइक एज बायोमेट्रिक की तरह ही कार्य करती है, जो बायोमेट्रिक है उसी की तरह ही कार्य करती है, लेकिन ये बहुत छोटी होती है, इसको ले जाने में आसानी होती है। तो ये क्या करती है, यानी कि Marpho भी एक प्रकार की हमारी क्या है, Input Device है, जो क्या करती है आपके फिंगर यानी अंगूठे के निशान को, उंगलियों के निशान को ले करके इनसे संबंधित डिवाइस में भेजने का कार्य करती है, ठीक ना। इनका प्रयोग करने से पहले इनको क्या किया जाता है, पहले रजिस्टर किया जाता है, फिर ये क्या करती हैं, व्यक्ति के फिंगर इत्यादि को लेकर के उनसे संबंधित डिवाइस में भेजने का कार्य करती है। यहां तक क्लियर हो गया। यानी कि खास तौर पर इसका प्रयोग जैसे होता है बैंक में केवाईसी होता है, ऐसे कुछ होता है ना, न्यू कस्टमर के नाम से आपका आता है ना, केवाईसी इत्यादि में किया जाता है। समझ में आ गया आपको ये क्या होता है, ये Marpho समझ क्लियर हो गया आपका क्या होता है। अगली डिवाइस देखते हैं, <clears throat> थोड़ा सा गले में दिक्कत हो गई। चलिए हमारी अगली डिवाइस है Mantra device. क्या आपकी है, Mantra device. क्लियर। तो Mantra device भी एक प्रकार की कौन सी डिवाइस है, Input Device है, यानी यह भी एक बायोमेट्रिक डिवाइस के अंतर्गत आती है। Mantra device भी क्या एक प्रकार की Input Device है जो हमारे डेटा को यानी फिंगर के डेटा को लेकर के उनसे संबंधित डिवाइस में इन कराने का कार्य करती है। तो यहां तक तो आपका क्लियर हो गया Mantra device तक, ठीक। चलिए, यानी मंत्रा और फिंग ये बायोमेट्रिक, ये आपका क्या है Mantra device और आपका ये Marpho, ठीक, दोनों ही बायोमेट्रिक हैं। दोनों का कार्य क्या होता है, फिंगर को, फिंगर के डेटा को इन कराने का कार्य किया जाता है, ठीक ना। इन दोनों का प्रयोग केवाईसी इत्यादि में किया जाता है। चलिए नेक्स्ट लिखते हैं, अगला ऑप्शन, अगला अपनी अगली डिवाइस के बारे में जानते हैं। हमारी अगली डिवाइस है Sound card, ठीक ना। देखिए यह एक अपवाद के रूप में कार्य करती है Sound card. कुछ लोग इसे Input Device कहते हैं तो कुछ लोग इसे आउटपुट डिवाइस कहते हैं। क्या कहते हैं, कुछ लोग इसे इनपुट कहते हैं तो कुछ लोग इसे आउटपुट कहते हैं, जबकि ये दोनों के दोनों पे काम करती है। यानी यह क्या करती है, साउंड को इन कराने का भी कार्य करती है और साउंड को आउट कराने का भी कार्य करती है, ठीक ना। जैसे मान लीजिए हम इसमें माइक यानी कि हमारे कंप्यूटर में, यानी हमारे कंप्यूटर का जो ऑडियो पोर्ट वो खराब हो गया, क्या हो गया मान लीजिए उसका खराब हो गया, तो हम मार्केट में जाएंगे क्या लेंगे, एक Sound card लेंगे। क्या लेंगे इसका, Sound card, जो अपने मदरबोर्ड पर क्या करेंगे, इंस्टॉल करेंगे, मदरबोर्ड पर लगा देंगे। अब यह क्या करेगा, साउंड को इन कराने का भी कार्य करेगा, साउंड को आउट कराने का भी कार्य। जैसे आपका है क्या यहाँ पे, यह हमारा माइक है, तो माइक हमारी क्या होती है, Input Device है, जिस, जिसका यानी कि जो आपका जैक होता है थ्री पॉइंट कुछ एम एम का, उसको यहाँ पर लगा करके हम जो भी कुछ बोलते हैं तो वो हमारी आवाज को इन कराता है। यानी वही Sound card है जो हमारे क्या करते हैं, हमारे आवाज को इन कराता है। लेकिन अब जैसे कि मान लीजिए हमको माइक का इन नहीं कराना, हमको सीधे अपने कंप्यूटर के, जो हमारा कंप्यूटर चल रहा है उसके जो उसमें ऑडियो है, यानी हम कोई गाना सुन रहे हैं, कोई मूवी देख रहे हैं, कोई वीडियो ऑडियो जो भी कुछ चला रहे हैं, उसके वॉइस को बड़े से यानी बड़े से स्पीकर में लगाना है, तो उसके पोर्ट को हम क्या लगाएंगे, यानी जिसमें क्या आउटपुट हमारा है ना, हमने यहाँ पर लगा दिया उसके पोर्ट को। तो अब यही Sound card उस साउंड को, हमारे ऑडियो को बाहर निकालने का कार्य कर रहा है। यह खुद नहीं था, उसके सिग्नल को बाहर निकालता है जो साउंड के माध्यम से आता है, ठीक ना, यानी साउंड में जो आपका चला जाएगा, ठीक ना। देखिए यहाँ पे, तो यहाँ पर हमने इसका जैक लगाया, यहाँ पे हमारा मान लो स्पीकर है, तो यह क्या करिए, वही Sound card यहाँ से माइक की आवाज़ को इन कर रहा है और वही Sound card यहाँ पे साउंड के माध्यम से हमारे वॉइस को आउट कर रहा है। तो अब ये तो क्लियर हो गया आपका ना कि यह क्या है, यह एक प्रकार की Input Device है। अगर आपसे एग्जाम में पूछ दिया जाए Sound card क्या है, अगर इनपुट का ऑप्शन नहीं दिया है तो उस पर आउटपुट आप मार सकते हैं, ठीक ना। खास तौर पर Sound card को लोग आउटपुट डिवाइस के ही नाम से जानते हैं, ठीक ना। खास तौर पर Sound card को किस नाम से, आउटपुट डिवाइस के नाम जानते हैं। अगर एग्जाम में दोनों पूछ दिया गया कि Sound card इनपुट है या आउटपुट है, पूछ दिया गया और उसमें एक ऑप्शन दे दिया इनपुट आउटपुट दोनों, यानी वो दोनों है, तो आप दोनों पर मारेंगे, यानी जो हमारा इनपुट आउटपुट ऑप्शन दोनों रहेगा उस पर क्लिक करके। अगर इस कंडीशन में दोनों ऑप्शन नहीं दिए जाते, यानी कि Sound card इनपुट आउटपुट, ठीक, ये दोनों ऑप्शन ना देकर केवल आउटपुट दे देता है, यानी Sound card है तो आप आउटपुट मारेंगे, अगर केवल इनपुट देकर किसी को ना दिया जाए तो आउटपुट मार, इनपुट में मारेंगे। अगर मान लीजिए इस कंडीशन में, अगर इस इस कंडीशन में आपको दे दिया जाएगा आपको इनपुट चुनना है कि आउटपुट चुनना है, ठीक, आपको ये दोनों ऑप्शन दे दिया गया, तो आप आउटपुट मारेंगे, क्योंकि खास पर अधिकतर लोग इसको आउटपुट में प्रयोग में लाते हैं, ठीक ना। जबकि अभी क्या है, एक प्रकार की इनपुटेड डिवाइस है, ठीक ना। तो Sound card क्या है, Sound card एक प्रकार की Input Device है। क्लियर हो गया आपका। चलिए आगे देखते हैं, हमारी अगली Input Device है, चलिए CCR. क्या हमारा है, CCR, क्रेडिट कार्ड रीडर। क्या है, CCR भी एक प्रकार की Input Device है। क्या है, क्रेडिट कार्ड रीडर भी एक प्रकार की हमारी Input Device होती है। ये बहुत छोटी सी होती है। देखिए यहाँ पे मोबाइल फोन है ना, तो आपके मोबाइल फोन में हमारा CCR छोटी डिवाइस लगी हुई है, जो हमारे क्रेडिट कार्ड को या डेबिट कार्ड को स्कैन करके इनसे संबंधित डिवाइस में भेज दिया जाता है। अगर पूछ जाएगा CCR है तो CCR क्या है, एक प्रकार की Input Device है। तो यहाँ तक हमारे कंप्यूटर की जितनी भी Input Device है सब क्या हो गई, समाप्त हो गई। जैसे अगर आगे भविष्य में कोई अलग डिवाइस आती है Input Device, तो आपको तुरंत इन्फॉर्म यानी तुरंत आपको बताया जाएगा। तो यहाँ तक हमारी आज क्लास खत्म हुई, मिलते हैं अगली क्लास में। जय हिंद।